नमस्ते दोस्तों आपका एक बार फिट से स्वाग अता आपके अपने यूटूब चैनल टाकिंग अबाउट जीके पर पिछले वीडियो में हमने बाबर और हुमायू के बारे में देन किया था इस बार में आपके लिए अकबर के बारे में लेके आया हूँ देखें दोस्तों अकबर का जो शासन कालता हूँ पन्दी सासन किया था अकबर का जन्मवा था पन्दर एक्टूंबर 1542 को और यह अमर कोट का रजा था उसके वहां पर इसका जन्मवा था इसकी माता का नाम हंमीदाबानो और पिता हुमायू था तो अकबर का लारन पालन करने वाली इसको धाय मा काना हमा मनगा था और इसके गुरु अब्दुल लतीब थे जिसने अकबर को सुलक कुल की नीती को सिंखाया सुलक कुल का मतलब होता है सबसे मेत्रि संबंध कायम करना जैसे अकबर ने राजपूत राजव के साथ मेत्री सम्मन्द काइम किये और बाकी राजव के साथ भी मेत्री सम्मन्द काइम किये इसको सुलह कुल की निती कहते हैं इसके बाद में देखे अकबर के जनम पर हुमायू ने कस्तूरी के बीज बाटे थे अपनी परजामें हुमायू ने कस्तूरी के बीज बाटे थे जिस समय हुमायू की मर्तियों गई थी उस समय अकबर का जो एक अभियान चल रहा था काला नुरू नामिस्तान पर उस टाइम पर ये काला नुरू नामिस्तान पर था और इधर हुमायू की मर्तियों गई थी तो इस समय पर जो बेरान खान था जो हुमायू का सेना पती था उसने अकबर का वहीं पर जो राजवी से कर दिया था और इसी बीच में जो मुल्ला वैक्षी था उसको सत्रे दिनों तक समराट के रूप में दर्बार में बुलाया गया था और इसके बाद में 14 फर उड़ी 1556 में बेराम खान था इसने वहीं पर इसका राजवी से कर दिया था और इसके बाद में जो यहां पर आये थे अपने राज़े में तो वहां पर पांच नौवर 1556 को पानिपत का दूसरा इद्वादा पांच नौवर 1556 को पानिपत का पर्थम युद में आपको पिछले वीडियो में बताया था पानिपत का पर्थम युद बाबर और इब्रहायम लोदी के बीच में वा था जो पंदरे सो चबवीश इस्विय में वह था तो यहीं पे पानिपत का दूसरा युद्धु आता जो हेमु चंद्रविक्रमा देते उसके किलाफ ये दूसरा युद्धु आता देखे युद्ध का प्रमु कारण था जो हेमु था उसके दौरा दिल्ली पर मुगलो का पर सासकता आर्दी बैक ता, उसको पराजित कर हेम चंदर विक्रमादित्य की नाम पर स्वेम को सासक घोषित किया। और विक्रमादिते की उपादि धारन करने वाला ये है भारत का चोधवा भारत का चोधवा और मद्दे का लिन भारत का अंतिमिंदू सा सकता है जो मद्दे युगी इन भारत है उसका अंतिमिंदू सा सकता है और अकबर ने बेराम खान को हेमु के विरुद भेजा क्योंकि उस टाइम पे जब अकबर का राजाविशे को आ उस टाइम पे अकबर 14 साल का था तो इसके जो सेना पती था बेराम खान वही इसके सारे युद के बारे में जो सेने के भियानते हूँ सब बेराम खान ही देखता था तो इसी समय पे बेराम खान को हेमु के विरुद में अकब एकबर ने बेरामखान को प्रदान की अकबर से सम्मन दीता है अकबर जो अपना सासन था पहले उसकी मात थी जो मा मंगा वो उसको एड़वाइज देती थी कि यह से करो इसे करो लेकिन 1562 तक अकबर ने यह सारा सासन था जो अपने अदिन कर लिया था तो इसे ही पे टिकाट सासन वेश्टा या खरम का परवाव क्योंकि 1562 तक अकबर 20 साल का हो गया था और समझदार हो गया था अकबर के कारे रेखिए 1562 में आमेर के राज्ये के साथ वेवाइक सम्मन दिस्तापित किया था दासपरता पर रोग लगाई जो आमेर का राजा था उस टाइम पे भारमल तो उसकी पुत्री थी उसके साथ बढ़ने विवाख किया था और 1563 में तीर्थ यातरा कर समाप्त किया जो हिंदू तीर्थ जाते थे उसके लिए कर लिया जाता था एक परकार का कर उसको समाप्त किया था 1563 में और 1564 में जजिया कर समाप्त किया जजिया कर होता है जो गेर हिंदू गेर मुस्लिम होते हैं उनसे जज्या कर लिया जाता था, उसको समाप्त कर दिया और 1565 में आगरा का लाल किल्ला बनवाया। कि सासन काल में तीसरा जोर हुआ था और जेमल फत्ता लड़ते हुए मारे गए थे इस दोरान अकबर दुआरा कतलयाम कादेश दिया गया था लगबग 30,000 पर जाती उनको मोद के गाट उतार दिया गया था इसलिए इस कतलयाम कादेश था अकबर का सासन काल पर कलंक वाना ज तो देखिए इस टाइम पर अकबर ने पंदरह सु सत्र में नागोर दरबार लगाया तो उस टाइम पर जो मारवार था उसका राजातत संद्रशेन तो वो इसमें सामिल वाता लेगी नादिकवर के दिनता सुविकार नहीं की थी बाकि सारे राजों ने अकबर के दिन तस्वीकार कर ली थी और फतेपुर सीक्री जो 1570 गेतर में आगरागी निकट फतेपुर सीक्री बसाया वो राब्दान बनाया तो यहाँ पर इसने इमारतों का निर्मान करवाया वो यह मारते हैं गुजरात विजे थी गुजरात विजे के उपलक्स में बुलंदर वाजा का निर्मान करवाया जो 176 फुट उच्चा है 176 फुट उच्चा है उसका निर्मान करवाया था गुजरात विजे के उपलक्स में अकबर का सबसे देखिए अकबर का सबसे तिवर गति का सेने कभियान भी गुजरात पर ही हुआ था इसके अंतरगत 640 किलोमेटर की दूरी नो दिनों में पूरी की थी का कि मातर नो दिनों में 344 किलो मेटर की दूरी तई की थी दूसरा देखिए इसमें иковधत कना ता जो अकबर वहां पर अपने बैष्तल और अपनी IS TV करता था अपना ध्यान करता तो आगे देखिए पंच महल यह हवा महल के इसामान है पंच महल और इसका निर्मानी फत्यपूर सीक्री में करवाया था चोथा देखिए दिवाने आम और दिवाने खास पांच वासले मुद्धिन चिस्ती का मकबरा जो धवाय के महल और सतरा स्चोतर में अकबर के दवारा मनसबदारी परता परारंब की जो इरान से ले गई थी अकबर ने मनसबदारी परता परारंब की थी जो इरान से ले गई थी और 1580 में जो टोडरमल थे इसके दवारा दह साला परता परारंब की गई इसके अंतरगत दस वरसों में अपनी फसल का जितना उत्पादन होता है उसके आधार पर उसका उससत निकाल कर लगान का निर् नामक धर्म को परारंब किया जिसमें अठार अन्वाई था और जो बीरबल था ये एक मातर हिंदू अन्वाई था इसमें मान सिंग ने मना कर दिया था इस धर्म में दिख्षा लेने के लिए और ये इतियासकार था इसमित इन्होंने अकबर की मुर्खता का इसमारक का था जो इसने देने इलाही नामक धर्म चलाया था इस धर्म को इतियास कार इसमित ने अकबर की मुर्खता का इसमारक कहा था और 1583 में अकबर ने इलाही समवत परारम किया इलाही समवत 1583 में इलाही समवत परारम किया और 1601 से 1602 में अकबर का जो अंतिम सेने के भियानता वो असीरगड 36 गड़ में हुआ था असीरगड 36 गड़ में हुआ था अकबर का सासनकाल संगीत एवं हिंदी सहीते की दिर्ष्टी से देखिए संगीत एवं हिंदी सहिते की दृष्टि से मुगलकाल का स्वर्णकाल कर लाता है इसका दरबार नवरत्मों से परिपूर्ण था अकबर के नवरत्म थे मैं आपको अकबर के नवरत्मों के ट्रिक इससे पहले वाले वीडियो में बता चुका हूँ बहुत सांदार ट्रिक है आपको डिस्क्रिप्शन और उसकी लिंक मिल जाएगी आप जाके उसको देखिए अब उल्फजल थे नागोर के थे ये फार्ष के इतियास कारते जिन्होंने अकबर नामाइम आईने अकबरी नामक पुस्तके लिखी थी जब अकबर ने इनको इनके पुत्र थे सलीम बड़े ओके उनको जहागीर का गया उसको समझाने के लिए भेजा था तो सलीम ने वेट्चिंग बुले बिंदेला था उसके आप जो बुल्फजल जी थी इनके इत्या करवा दी थी दूसरे थे भगवान दास ये भारमल के पुत्र थे और जो मान सिंग था उसके पिता थे तो इनकी पुत्री मान बाई थी उसका भगवान दास ने जहागीर के साथ किया था टोडरमल टोडरमल यूपी के थे भूमिशदारों के लिए जाने जाते थे इसके बाद में अकबर के दरबार में आये थे तो दससला पराथा परारम बी की थी बेर्बल थे इनका नाम महेशदास था अकबर इनको रिवा के साथ सकते एम पिके रामचंदर उनके दरबार से बुलाये था अपने हजिर जवाबी के लिए जाने जाते थे प्रन जिवाब है मांसीन पर्थम तो मैंन भगवंत दास उनके पूत्र थे बगवानदास जन इसको अकपर ने 7000 का मंसब प्रारह्म केया था यह मांसीन को हिंदू में सरबादिक मंसब प्राप्त था, तानसेन इनका जो मूल नाम था, रामतनू पंडे था, अकबर ने इनको भी रिवा के दर्बार चे बुल ऊये था, राम्चंदर के दर्बार चे बुल ऊये था, संधिक संगीत सम्रात ऐं कंठा बरन की उपादी परदान की थी, तो आगे देखे, रहिम दास, मुलादोपयजा परसिद अर्भी विद्वान थे वो परसिद शेना पत थे अकबर ने साथ अज़ार का मनसब मुलादोपयजा को परदान किया था नववे हैं फेजी या इनको फजल भी कहते हैं ये अबुल फजल के भाई थे जिनको अकबर ने अनुवादिवा का प्रमुक बनाया था और देखे एक में कई गरंथों का फार्सी में अनवाद किया गया इससे पहले तुर्की भास आती बाबर के समय क्योंकि बाबर ने अपने आत्म कता लिकी थी तुज़ू के बाबरी तुर्की भासा में लिकी थी अकबर के समकालें पर्मुः। सासक एम बेिखती देके चित्रकार देखिए अबदुल समध मुहमुधी पैवम बसावन अकबर के समय के पर्मुधी इसके बाद में देखिए मुनी हरी ॅकबर ने इनको जगत गुरु की पा दे दी मुनिक जिन विजे इनको यूग परदान की विदा उपादी दी और जेन विद्वान थे दोनों खिलसिदास अवधी में राम चरितमानस लिखी थी 37 गुरू थे अकबर ने 500 बिगा भूमिदान में दी जाए इनोंने राम दास्पुरिया अभी जिसको अमरत्सर कहते हैं वो नगर बसाया था बरके समकालिन परमुक सासक देखे दुर्गावती देखे दोस्तो दुर्गावती गोडवाना की सा सिका थी चांद वीबी अहमद नगर से चांद वीबी थी जो मालवा है दक्षिन में ऐम पी में वहां से बाज बहदूर पर्थम मालवगासा सकता गुजराद का मुझफर साहद धियत था काबुल का हाकी मिर्ज़त था ही सही इसके लावा बंगाल का दाओद खाता हाकी मिर्ज़त था इसको मान सेंग के से निकِब्यान में इसको हरा दिया गया था इसके बाद में देखिए बंगाल का दाउद खा था सिंद का जानीबे बिहार का मुनिर खा उडिशा का निसार खा कालेंजर का रामचंदर असीरगड का मीरान बहुत्दूर खान था और ये आमेर का भारमल भगवान दास और मान सिंग तीनों अकबर के समका लें थे अनरा सुबासट में भार मन ने अपनी पुत्र का विवा अकबर के साथ किया फिर भगवान दास ने अपनी पुत्री थी मान भाई उसका विवा जहांगिर के साथ किया और मान सिंग था ये अकबर के मनने के बाद मे सास्वरा था अमेर्का मेवाड मेवाड के बुदेシंग महारण परताप और अमरं शिंग तिन नुम मेवाड के iqe बडइक लिए आपक वर कि शमकालन इन त्व पत्वोड का चंदरशेन मोटारा जाओ इचिंग और जैम सम्ट तो देखें आरवाड में जो अक्पर का परतं दिंता स्विकार करने वाला सासक देखंघ आ दब क कैंने वाला स्रीकार नहीं की थी मर्ते दम- थोड़ जो 1567-68 में युद्ध खर्तेवे मारा गया था बुंदी वर रन्थमबोर के सूर्जन राई थे विकानेर का कल्यानमल इसके बाद में इसका पुत्तर था राई सींग जैसलमेर का हर राई भाटी और देखिए 605 में आगरा के निकट सिकंद्रा में कब 1605 में कहां पर आगरा के निकट सिकंद्रा में इसकी अकबर की मर्त्यों गई थी सिकंद्रा में अकबर की मर्त्यों हुई और वहीं पर अकबर का मकबरा बनावार तो देखे दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और अपने जो आपको कैसा लगाई आप कमेंट सेक्षन में जरूर लिखेगा और आपको टेलिग्राम लिंक जोइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन है आपको लिंक मिल जाएगी इसे पहले वीडियो जो हमारे ट्रिक थे अकबर के नवरतनों की ट्रिक या चंदर गुपत के नवरतनों की ट्रिक कि आपको डिस्क्रिप्शन लिंक देख जी मिल जाएगी उसको देखेगा दोस्तों उस संदर्ट ट्रिक है उन मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए इजाज़त दीजे नमस्कार